मसकर दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल सुखी बावा में आज की हमारी रेसिपी है चूड़ा तो आईए सुरू करते हैं चूड़ा बनाना तो चूड़ा बनाने के लिए हमने लिया है यहाँ पे बेसन यह बेसन लगबग तीन कटोरी है और इसमें अब हम डालेंगे एक छोटे जमच अजवाईन और एक छोटे जमच लाल मिर्शी पाउडर और एक छोटे जमच हरली पाउडर और स्वाद अनुशा नमक और साथ ही इसमें हम डालेंगे दो छोटे जमस तेल यह आपस्टनल है और अब हम इस वेशन को अच्छे से दोनों हाथों की साहता से रगड़ते हुए मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें सभी मसाले मिल जाए तो आप देख सकते हैं हमारे वेशन में अच्छे से सभी मसाले मिक्स हो चुके है अब इस वेशन में हम थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए अच्छा सा सौफ्ट सा डो बना लेंगे जिस तरीके से आटा कुनते हैं बस उसी तरीके से हलका सा सक्त रहना चीए इस डोब को बनाते वक्त याद रहे जादे पानी न डाले धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा डाले कहीं गीला न हो जाए तो आप देख सकते हैं हमारा डोब बहुत अच्छे से बन चुका है अब इसको हम रेश्ट होने देते हैं ये रेश्ट होता है जब तक हम हमारे पास जो जो ड्राइब फुट्स है उन्हें फ्राई कर लेते हैं तो इनको फ्राई करने के लिए मैंने लिए यहां पर कडाई इसमें दो बड़े चमज तेल डाला है इसको गरम होने देते हैं तो हमारा तेल भी गरम हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे 10-15 बादा इनको हलका रोष्ट हुने देते हैं, ये अच्छे से रोष्ट हो चुकी है, अब इसको हम निकाल लेते हैं. अब इसमें मैंने डाला हैं, यहाँ पे एक छोटे कट्री सुका नारियल कटा हुआ, इसको भी हलका ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेंगे. यह अच्छे से brown हो चुका है इसको हम निकाल लेते हैं अब इसमें हम डालेंगे 10-15 काजु इसको भी अच्छा सा हल्का सा brown होने तक fry कर लेते हैं यह भी fry हो गए है अब इसमें हम डालेंगे kismis इनको भी fry होने देते हैं तो हमारे किसमें भी फ्राय हो चुके हैं अब इसमें मैं डालूंगी एक कटोरी फली दाने और इसको फ्राय होने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा तो हमारे फली दाने भी फ्राय हो चुके हैं और इसके बाद मैंने डाली है यहाँ पे लहसन की कलिया यह भी फ्राइ हो चुकी है तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे सभी ड्राइफूट्स को अच्छे से फ्राइ कर लिया है इनको सबको फ्राइ करने में जादे से जादे एक एक मिनिट लगा है अब इसी तेल में मैं पूहे को हलका ब्राउन होने तक भून लोंगी ये पूहा लगबग आधा किजी है तो आप देख सकते हैं हमने पूहा को अच्छे से ब्राउन होने तक भून लिया है अब हम सेव बनाएंगे सेव का आटा ने लगबग 10 मिनट तक रेश्ट कर लिया है अब इस सेव के आटे को हम थोड़ा थोड़ा मसीन में डालेंगे और इससे सेव बना लेंगे सेव बनाने के लिए मसीन मेरे पास घुमाने वाली है और मैंने पहले से ही कडाई में तेल डाल दिया था और तेल गरम भी हो गया मैंने आपको बताया नहीं और इस तरीके से हाथों से घुमाते घुमाते हम सेव बना लेंगे मैंने यहाँ पे पतली सेव बनाई है आप देख सकते हैं इनको हम मेडियम फ्लैम पर अच्छा सा फ्राइ होने देंगे इसको हाई फ्लैम पर नहीं करना है नहीं तो यह जल जाएगी तो इसी तरीके से हम सारी सेव बना लेंगे और फिर मैंने मसीन में पपड़ी वाली छन्नी लगाई है और मैं यहाँ पे पपड़ी वाली सेव भी बना रही हूँ तो इसी तरीके से आप भी आपके पास जिस प्रकार की छन्नी है उस प्रकार की छन्नी आप लगा कर सेव बना सकते हो आपको जो सेव पसंद है मोटी पतली तो हमारी सेव रेडी है अब मैं कडाई में से जो ठीर सारा तेल है उसको निकाल लेती हूँ और थोड़ा से तेल और फिर से गरम होने रखती हूँ हमारा तेल गरम हो चुका है अब इसमें हम डालेंगे एक चमच जीरा इसको तड़कने देते हैं और इसमें हम डालेंगे एक कटा हुआ प्याज ये ओप्शनल है अगर आपको पसंद हो तो डालिएगा वरनमर डालिए और इसमें मैं डालूँगे 3-4 हरी मिर्श इसको अच्छे से फ्राय होने देते हैं फ्रेंट्स अगर आपको हमारी ये रेसिबी पसंद आती है तो प्लीज कमेंट करके जुरूर बताईए और लाइक कीजिए जादे से जादे से जादे से शेयर कीजिए और चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब कीजिए तो ये अच्छे से फ्राय हो चुका है इसमें हम डालेंगे अब एक चमच, हल्दी पाउडर और स्वादनुशार नमक तो अब इसमें मैं डालूंगी फ्राय किया हुआ पोहा और इसको एक मिनिट तक अच्छे से भूनने देंगे तो हमारा पोहा भून चुका है अब इसमें हमने पहले जो भी ड्राय फ्रूट्स को फ्राय किये हुए थे इनको सबको मिक्स कर देंगे और अच्छे से घुमा लेंगे यह चुड़ा खाने में बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी है क्योंकि इसे हमने अपने हाथों से अपने घर में बनाया है तो हमने सभी ड्राय फ्रूट्स डाल दिये है अब इसमें हम डालेंगे हमने जो बनायी वाली सेव पपड़ी और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो अब हमारा यह चूड़ा तयार है तो आपने तो देखा ही होगा घर में कितने इजी तरीके से हमने चूड़ा बना लिया एकदम कम समय में और इस चूड़े में हमने वही चीज़े डाली है जो ट्राय फूट्स हमारे पस अवलेबल है तो आप भी इस तरीके के चूड़े को घर में जरूर बनाए और अपने अनुभावसू की भावा के साथ सेर कीजिए तो मिलती हूँ फिर इसी तरह के एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार